नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार वाले पराठे। अब ये जो पराठे ने एकदम सिंपल अजवाइन और नमक वाले पराठे, जिसे आप कोई भी सब्जी के साथ ले सकते हैं या चाय के साथ, ये मज़ेदार से पराठे लीजिए, इतने बढ़िया लगेंगे। और देखिए ये कितने बढ़िया से सॉफ्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये बढ़िया से सिंपल पराठे बनाने के लिए आपको चाहिए एक बर्तन और इसमें हम डाल देंगे दो से तीन कप गेहूँ का आटा। अब देखिए गेहूँ का आटा डालने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच अजवाइन हाथों से मसल कर, स्वाद के अनुसार नमक और दो चम्मच इसके अंदर घी डाल दी। अब इन सबको ना सबसे पहले आटे के अंदर अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है तीन कप गेहूँ का आटा। तो इसमें मेरा तकरीबन लगा है एक से दो कप जितना पानी लगा है। पर मैं आपको बता देती हूँ कि इसके लिए आटा आपको कैसे गूंदना है। ना ही ज़्यादा वो सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है। जैसे हम गेहूँ के आटे की रोटियों के लिए गूंदते हैं ना, बस वैसा ही। थोड़ा सा तेल या घी लगाकर अच्छे से मसल लें इसे और ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख दें। जैसे ही पाँच से दस मिनट हो जाए ढक्कन को हटा ले, आटे को अच्छे से मसल ले और इसमें से लोई निकाल कर इसे दोनों हाथ के बीच में मसल ले। चकले पर रखकर दोनों तरफ सूखा गेहूँ का आटा लगा ले। हाथों से थोड़ा सा इस तरह से फैला लीजिए। उसके बाद इसे थोड़ा सा बेलने के बाद बीच में तेल लगाए और इसे बीच से इस तरह से कर ले। अब एक दूसरे के ऊपर इसे रख कर दोनों तरफ सूखा गेहूं का आटा छिड़कना है और इसे अब बेलना है। तो देखिए मैं पराठे थोड़े से बड़े बना रही हूँ और ये रोटी की तरह पतले मत बनाना, थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने गरम-गरम तवे पे रख दिया है। जैसे ये हल्का हल्का सिकना शुरू हो जाए तो इस पर आप लगा सकते हैं तेल या फिर घी या मक्खन। तो इस तरह से पराठे को ज़रूर मतलब ज़रूर इस तरह से लपेटना, बेलना, जैसे मैंने आपको ट्रिक बताई उससे ना पराठे फूलते भी हैं और इतने बढ़िया लगते हैं ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से मैंने ये सारे पराठे बना लिए। अब इसे कोई भी सब्जी के साथ खाएं, बहुत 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 ही टेस्टी लगता है, या चाय के साथ लेना बहुत ही बढ़िया लगेंगे। ट्राई करना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.